Welcome investors, stock in the news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वीक के एंड जो ट्रेडिंग सेशन रहता है उसमें हम on a monthly chart, weekly chart, daily chart और 30 मिनट के चार्ट का भी एनालिसिस करते हैं। जो स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है, जिनका ट्रेंड अच्छा है, जिनके फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो ऐसे स्टॉक को हम एनालिसिस करते हैं वीकली बेसिस पे, डेली बेसिस पे और 30 मिनट के चार्ट को, कि उन स्टॉक में क्या demand supply बेस, क्या मोमेंटम आ रहा है, क्या प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है। आज का डेट है 9 अक्टूबर 2020 और जैसे कि हम देख पा रहे हैं अभी जो स्क्रीन पर ये जो चार्ट आपको दिख रहा है ये मंथली चार्ट है और यहाँ पर मैंने एक सबसे बड़ा एक रेक्टेंगल ग्रीन कलर का ड्रॉ किया हुआ है जिसका रेंज है 367 से लेके 323 का। ये एक मंथली demand zone है और हम जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर एक मंथली ट्रेंड जो है वो अप ट्रेंड है और ऑल टाइम फ्रेम को अगर हम चेक करेंगे लॉन्ग टर्म्स के तो यहाँ पर जो स्टॉक है उसका ट्रेंड अच्छा खासा अप ट्रेंड हमको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर थ्री मंथ तक अच्छा खासा बुलिश ट्रेंड, फिर उसके बाद थ्री मंथ तक कंसोलिडेशन, फोर मंथ तक बुलिश ट्रेंड, वन मंथ का कंसोलिडेशन करेक्शन और उसके बाद यहाँ पर वन मंथ का एक बुलिश और यहाँ पर जो मंथ स्टार्ट हुआ है उसके वन वीक का जो यहाँ पर एक कैंडल फॉर्मेशन हुआ है तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे जब छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे तब। अभी तो आप ये समझ लीजिए कि ये यहाँ पर जो हमने रेक्टेंगल ड्रॉ किया हुआ है ये मंथली demand zone है। और अब चलते हैं हम वीकली चार्ट पे। अभी जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं ये वीकली चार्ट है और जैसे कि मैंने बताया था ये जो बड़ा सा रेक्टेंगल आपको दिख रहा है वो मंथली demand zone है और उसी के अंदर 358 से लेकर तो 328 का ये एक वीकली demand zone है। मंथली demand zone के अंदर वीकली demand zone है और इस स्टॉक का, Biocon के स्टॉक का जो मंथली ट्रेंड है वो अप है। और अगर हम इस डेली ट्रेंड की बात, सॉरी वीकली ट्रेंड की अगर हम बात कर रहे हैं तो वीकली ट्रेंड भी इस स्टॉक का अप है। हम यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है और जैसे कि आप ट्रेंड लाइन पे देख पा रहे हैं इस स्टॉक का जो वीकली ट्रेंड है वो भी अच्छा खासा वीक अप ट्रेंड हमको दिखाई दे रहा है।
अब चलते हैं हम इससे छोटे टाइम फ्रेम पे और देखते हैं डेली चार्ट को। अब जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं ये डेली चार्ट है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक मूवमेंट हमें देखने को मिल रही है। वीकली चार्ट पे मैं एक चीज़ डिस्कस करना शायद आपसे भूल गया। वीकली चार्ट पे ये जो एक हैमर बना हुआ है, एक जो कैंडल फॉर्मेशन हुआ है, ये एक हैमर बना हुआ है वीकली चार्ट पे। और आज का जो ट्रेडिंग सेशन था ये एक वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन था और उसी के साथ यहाँ पर जो वीकली कैंडल फॉर्मेशन हुआ है वो एक हैमर हुआ है। जब टॉप पर हैमर बनता है तो उसके बाद उस स्टॉक में हमें करेक्शन देखने को मिलता है। उसका मतलब ये नहीं होता है कि स्टॉक अब अच्छा नहीं है या स्टॉक में अभी बिकवाली चल रही है, कंपनी बंद हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है अगर आप पोजिशनल इन्वेस्टर हो तो। अब चलते हैं हम डेली चार्ट पर और देखेंगे डेली चार्ट पर क्या सीन हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखिए ये वीकली ट्रेंड लाइन है, स्टॉक ने अच्छा एक बुलिश यहाँ पर सपोर्ट लेके बुलिशनेस दिखाया। जैसे कि हम देख पा रहे थे कई दिनों से स्टॉक का जो प्राइस था वो एक रेड जोन में ट्रेड कर रहा था, रेड कलर में जोन ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था। लेकिन वीकली ट्रेंड लाइन के पास आने के बाद 317.72 से एक अच्छा खासा बाउंस बैक लिया और स्टॉक ने बहुत ही कम ट्रेडिंग सेशन में जो 463 का एक हाई था, प्रीवियस हाई से भी बड़ा, इसने यहाँ पर हाई प्राइस पे ट्रेड किया। और उसके बाद जैसे कि हम देख पा रहे प्रॉफिट बुकिंग के चलते हमें एक करेक्शन देखने को मिला। अब यहाँ पर जो मैंने एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया हुआ है 413 से लेके 401 का, ये एक डेली demand zone है और हम देख पा रहे हैं कि इसी डेली demand zone से एक वीकली ट्रेंड लाइन भी जाती हुई हमें नजर आ रही है। फिर इस डेली demand zone में जबकि स्टॉक का मंथली ट्रेंड अप है, वीकली ट्रेंड अप है और हम देख रहे हैं कि डेली ट्रेंड भी अप है, तो ऐसे स्टॉक में ऐसे पोजिशनल इन्वेस्टर अगर हमें इन्वेस्टमेंट करना है या पोजीशन लेना है तो हमें डेली demand zone में एंट्री लेनी होती है। तो जैसे कि हम देख पा रहे हैं ये डेली demand zone है और ये ऑलरेडी टेस्टेड है, ये पहले ही टेस्ट हो चुका है। जब स्टॉक का प्राइस ने करेक्शन दिया तो हम देख रहे हैं डेली demand zone के बॉर्डर से यानी 413 से एक बाउंस मिला, सेकेंड डेज ऊपर जाने की कोशिश। जब स्टॉक का प्राइस इस डेली demand zone में आया तो हम देख रहे हैं कि 406 से एक अच्छा खासा बाउंस बैक हमें देखने को मिला और प्रीवियस हाई से एक नए हाई प्राइस पे इसने ट्रेड किया ऑन ए डेली बेसिस पे और क्लोजिंग भी दी। अगर हम देखेंगे इस चार्ट को जो 450 का एक 463 का हाई था। तो कल का जो ट्रेडिंग सेशन था वो था 473 पर इसने ट्रेड किया और जहाँ तक हम देख रहे हैं 468 यानी प्रीवियस हाई से भी ऊपरी लेवल पे इसने ऑन अ डेली बेसिस पे क्लोजिंग दे चुका है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं जब स्टॉक ने यहाँ पर थर्ड डे का जो कैंडल फॉर्मेशन किया था तो हमें सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा था। उसके बाद यहाँ पर हम देख रहे हैं किस तरीके से एक बेरिश इनगल्फिंग का भी पैटर्न फॉर्मेशन हुआ था, लेकिन उसके बाद भी स्टॉक का प्राइस नीचे नहीं आया और टू डेज तक अच्छा खासा एक हमें यहाँ पर अप ट्रेंड करता हुआ नजर आया। उसके बाद ऑन ए डेली बेसिस पे यहाँ पर एक हैमर बना और उसके चलते स्टॉक का जो प्राइस है वो नीचे आया, एक हल्की सी गिरावट हमें देखने को मिली। और आप देख रहे हैं कल का ट्रेडिंग सेशन में इसने फिर से एक अच्छा बुलिश कैंडल फॉर्मेशन किया और आज की डेट का अगर आज का ट्रेडिंग सेशन का हम कैंडल देखेंगे तो यहाँ पर बेरिश इनगल्फिंग का पैटर्न फॉर्मेशन हो चुका है। अब कल के ट्रेडिंग सेशन में हम किस तरीके से इस स्टॉक में अगर इंट्राडे ट्रेड सेटअप करना है तो कैसे करेंगे, उसके लिए हमें चलना होगा 30 मिनट के चार्ट पे और 30 मिनट के चार्ट पर जाकर देखेंगे कि हम किस तरीके से नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पर एक शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। अभी जो प्राइस है ये हमारा supply zone है, पूरा डेली supply zone जो कि 476 से लेकर तो 450 के आसपास का है। और हम देख पा रहे हैं, मैं चार्ट को थोड़ा छोटा कर देता हूँ। अभी जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं ये 30 मिनट का चार्ट है और इस 30 मिनट के चार्ट पे ही जैसे कि मैंने बताया ये डेली demand zone है और यहाँ पर एक 30 मिनट के छोटे-छोटे demand zone है। अब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें किस तरीके से इस स्टॉक को ट्रेड करना है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। अगर यहाँ से ये बाउंस बैक होता है ऊपरी लेवल पे तो हमें ये पूरा एक सप्लाई एरिया है, तो हमें वेट करना है बेरिश इनगल्फिंग या ऑन 30 मिनट के चार्ट पे एक हैमर का। ऐसे बेरिश पैटर्न्स अगर हमको उभर कर यहाँ पर दिखते हैं तब जाके हम यहाँ वहाँ एक शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम रिस्क टू रिवार्ड की बात करें तो एससीएल के स्टॉक की तरह हमारा भी जो एसएल रहेगा वो एसएल रहेगा 479 पे। तो Biocon में जहाँ हमारा एसएल रहेगा 479 पर, तो हमें रिस्क टू रिवार्ड का सोचते हुए हमें वेट करना है जब ये बाउंस करता है और इस supply zone में जो कि 30 मिनट का हमने यहाँ पर एक supply zone ड्रॉ किया हुआ है, ये देखिए, ये 30 मिनट का supply zone है जो 467 से लेकर तो 477 तक का है। तो इस 30 मिनट के supply zone में अगर प्राइस आता है तो जाके हम विदाउट एनी बेरिश कंफर्मेशन इसको यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारा जो एसएल रहेगा वो रहेगा 479 का, तो हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड यहाँ पर कम हो जाता है, इसीलिए हम इस 30 मिनट के supply zone में स्टॉक को सेल करेंगे। ये हो गया फर्स्ट स्ट्रेटेजी इस Biocon में एक इंट्राडे ट्रेड सेटअप करने का, शॉर्ट ट्रेड सेटअप करने का। हम देख रहे हैं स्टॉक का प्राइस, अगर यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं तो ये एक जो बॉटम आपको दिख रहा है, जो supply zone का जो बॉर्डर है 450 का, तो ये एक सपोर्ट की तरह यहाँ पर हमें 30 मिनट के चार्ट पे वर्क करता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर एक सपोर्ट, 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 यहाँ पर एक सपोर्ट। अगर ये सपोर्ट ब्रेकअप होता है और कोई भी 30 मिनट का कैंडल इसके नीचे क्लोज होता है तो उस कंडीशन में भी हम इसे शॉर्ट करके चल सकते हैं। तो जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा 440 का। तो यहाँ पे भी हमें एट से टेन रुपीज का जो है वो प्राइस अप्रिसिएशन यहाँ पर हो सकता है शॉर्ट ट्रेड में। अगर सेलिंग प्रेशर ज्यादा रहा और ये जो demand zone है 30 मिनट का ये ब्रेक होता है तो सेकंड टारगेट हो जाएगा आपका 429 का। और अगर ये भी demand zone ब्रेक हो जाता है नेक्स्ट वीक के ट्रेडिंग सेशन में तो थर्ड जो है वो टारगेट हो जाएगा 414 का। और जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि स्टॉक का प्राइस आने वाले ट्रेडिंग सेशन में अगर ऐसे पोजिशनल इन्वेस्टर्स यहाँ पर आपको मिलता है, ये जो वीकली ट्रेंड लाइन और डेली demand zone है यहाँ पर मिलता है, तो आप यहाँ पे एक लॉन्ग पोजीशन के लिए इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने शॉर्ट ट्रेड लेने से demand supply zone 30 minute, daily, weekly, monthly सभी चीजों को कवर किया है और आने वाले वीक में किस तरीके के कहां-कहां पर demand zone है, वो ब्रेक होने के बाद क्या-क्या टारगेट्स हो सकते हैं, इसके बारे में भी हमने पूरा सेटअप यहां पर कर लिया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Thanks for the watching this video.